Hello friends, welcome to my channel home science. Friends की आज मैं आपके लिए एक कलर का ये बहुत ही प्यारा सा pattern लेकर के आई हूँ। इस pattern को आप किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकती हैं, लेडीज़ के स्वेटर में, gents के स्वेटर में, कोटी, kardign, जैकेट, बच्चों के स्वेटर में। और देखिए डिज़ाइन हमारा जो है gents sweater पर तो ये डिज़ाइन बहुत ही प्यारा सा दिखेगा। इस pattern को बनाने के लिए हमें चाहिए सिक्स के मल्टीपल प्लस फोर, छः के गुणे छः फंदे लेने होंगे और उसमें हम चार फंदे और जोड़ देंगे। और देखिए जो हमारा डिज़ाइन है बारह सिलाई में ही बन करके कंप्लीट हो जाता है। ट्वेल्व रो रिपीट pattern है ये। तो फ्रेंड्स इस pattern को बनाना हम शुरू करते हैं, वीडियो के एंड तक आप हमारे साथ रहिए। तो देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पर सिक्स के मल्टीपल ट्वेंटी टू फंदे कॉस्ट ऑन किए हैं, बाईस फंदे लिए हैं छः के गुणे के हिसाब से अठारह और चार बाईस। तो फ्रेंड्स देखिए इस जो हमारे pattern की फर्स्ट होगी राइट साइड से साइड वाला फंदा हम बिना बुने उतार लेंगे और इसके बाद में दो फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे बुनेंगे, चार फंदे सीधे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर चार फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे, साइड वाले फंदे को सीधा बुनेंगे। देखिए फर्स्ट रो हमारी इस तरह से बनेगी। सेकंड रो पर आते हैं बैक साइड से, तो यहाँ पर देखिए जो सीधे फंदे दिख रहे हैं इसको सीधा बुनेंगे हम, और जो उल्टे फंदे दिख रहे हैं यानी कि दो फंदे सीधे और चार उल्टे, इस तरह से बनाएंगे। जो जिस तरह से फंदे हैं हमें उन्हीं उन फंदों को उसी तरह से बुन लेना है, दो सीधे चार उल्टे। अब देखिए फ्रेंड्स फर्स्ट और सेकंड रो बनाने के बाद में इसी तरह से हम थर्ड और फोर्थ रो, तीसरी और चौथी सिलाई को भी इसी तरह से बना लेंगे। सीधे पर सीधे फंदे बनाएंगे और उल्टे फंदे पर उल्टे फंदे बनाएंगे। तीसरी सिलाई सीधी तरफ से, थर्ड रो राइट साइड। यहाँ पर देखिए चौथी सिलाई पर जो जैसे फंदे इनको हम वैसे ही बना लेंगे। सीधे फंदे पर सीधे फंदे बनाएंगे और उल्टे फंदे पर उल्टे फंदे बुनेंगे।
अब देखिए फ्रेंड्स, चार सलाइयाँ बनाने के बाद में हमारा देखिए कुछ इस तरह से यहाँ तक बन करके आएगा। अब देखिए पांचवी सलाई पर आते हैं, फिफ्थ रो राइट साइड से। अब यहाँ पर देखिए साइड वाला फंदा बिना बुने उतारने के बाद में दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे ले जाएँगे। अब देखिए यहाँ पर जो चार फंदे दिख रहे हैं ना, तो इन चारों फंदों को छोड़ करके यहाँ से देखिए चार फंदों को छोड़ने के बाद यहाँ से एक लूप बनाएँगे इस तरह से, और उसके बाद में एक फंदे को सीधा बुनेंगे। अब ये जो फंदा हमने बनाया हुआ है ना, इस फंदे को इसके ऊपर से इस तरह से उतार देंगे। इसके बाद में ये तीन फंदे जो बचे हैं हमारे, इनको भी हम सीधा बुन लेंगे। धागा आगे लेकर के आएँगे, फिर से दो फंदे हम यहाँ पर उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे। अब देखिए जो चार फंदे दिख रहे हैं ना, तो इन चारों फंदों को इस तरह से छोड़ करके एक लूप बनाएँगे, फिर एक सीधा फंदा बुनेंगे और इस फंदे को जो बनाया हुआ फंदा है ना, इसको हम इसके ऊपर से इस तरह से उतार देंगे, ठीक है। फिर इसके बाद में जो हमारे ये तीन फंदे बचे हैं ना, इनको हम सीधा बुन लेंगे। दो फंदे ये उल्टे, इनको उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे को ले जाएँगे। अब देखिए जो चार फंदे हैं, एक बार फिर से देखिए, तो इन चारों फंदों को छोड़ करके इस तरह से एक लूप बनाएँगे। देखो इसको हम इसी में रहने देंगे सिलाई में ना। फिर इसके बाद में हम एक फंदा सीधा बुनेंगे और इस फंदे को इसके ऊपर से उतार देंगे, फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे। तो देखिए हमारे जो चार फंदे हैं, चार फंदे सीधे, चार उल्टे, इस तरह से हमारी pattern की जो है पांचवी सिलाई कंप्लीट हो जाएगी। अब देखिए छठी सिलाई पर आते हैं बैक साइड से। तो यहाँ पर जो सिलाई हमारी, जो फंदे हमारे जैसे हैं ना, सीधे पे सीधे बनाएँगे और उल्टे फंदों पर हम उल्टा बुनेंगे। छठी सिलाई उल्टी तरफ से सिक्स रो बैक साइड से। देखिए जो फंदे जैसे दिख रहे हैं इनको हमें वैसे ही बना लेना है। सीधे फंदों पर सीधा फंदा बुनेंगे और उल्टे फंदों पर हम उल्टा फंदा बुनेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, हम आते हैं अपने pattern की सातवीं सिलाई पर। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखिए किस तरह से बनाएँगे। देखिए छह सिलाइयों को बनाने के बाद में हमारा डिज़ाइन कुछ यहाँ तक इस तरह से आएगा। तो अब देखिए सातवीं सिलाई सीधी तरफ से साइड वाला फंदा बिना बुने उतार लेंगे और देखिए शुरुआत के जो तीन फंदे हैं, ये दो उल्टे फंदे और एक ही सीधा, ये ना चार फंदे ना, तो इसका ये साइड वाला सीधा फंदा, तो ये दो फंदे सीधे बुनेंगे और इस फंदे को भी हम सीधा बुन लेंगे।
अब देखिए जो चार फंदे सीधे थे तो इसका साइड का फंदा एक हमने यहाँ पर बुन लिया। अब देखिए इसके चार फंदों के जो बीच के दो दो फंदे हैं ना, इनको अब हम उल्टा बुन लेंगे। सातवीं सिलाई पर फंदों को चेंज कर देना। देखिए अब यहाँ पर एक ये सीधा और ये दो उल्टे और एक ये सीधा, तो इन चारों फंदों को सीधा बुन लेंगे। अब देखिए जो चार फंदे हैं ना, इनके ये दो बीच के फंदे हैं, इनको हम उल्टा बुन लेंगे। धागा पीछे ले जाएंगे। अब देखिए ये सीधा और इसमें का एक सीधा और ये दो उल्टे, तो इन चारों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। दो फंदे उल्टे आएंगे, फिर ये देखिए चारों फंदे सीधे आएंगे। सातवीं सिलाई सीधी तरफ से यहाँ पर हमने फंदे चेंज कर दिए हैं। अब देखिए आठवीं सिलाई पर आते हैं, तो यहाँ पर देखिए जो फंदे सीधे हैं उनको आपको सीधा बुनना है और जो उल्टे फंदे हैं उनको उल्टा बुनना है। साइड वाला फंदा बिना बुने उतार लेंगे और उसके बाद में तीन फंदे उल्टे बुनेंगे और जो दो फंदे सीधे हैं इनको सीधा बुनेंगे, फिर चार फंदे उल्टे। देखिए हमारे pattern की आठवीं सिलाई है बैक साइड से। अब देखिए फ्रेंड्स आठवीं सिलाई सीधी तरफ से साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब जो सीधे फंदे हैं ना इनको हम सीधा बुनेंगे, यानी कि साइड वाला फंदा मिला करके चार फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। तो देखिए हमारी pattern की जो आठवीं सिलाई है सीधी तरफ से चार फंदे सीधे, दो उल्टे, फिर चार सीधे, यानी कि जो जैसे फंदे हैं उनको वैसा ही बुन लेना है। आठवीं सिलाई, सातवीं सिलाई सीधी तरफ से। देखिए फ्रेंड्स ये नौवीं सिलाई है और दसवीं सिलाई बैक साइड से। जो जैसे फंदे हैं उनको वैसा ही बुन लेना है। दसवीं सिलाई बैक साइड से। जो जैसे फंदे उनको वैसा ही बुनेंगे।
अब देखिए ग्यारहवीं सिलाई पर आते हैं सीधी तरफ से, eleventh row right side. Side वाला फंदा यहाँ पर बिना बुने नहीं उतारना है, क्योंकि देखिए जिस तरह से हमने यहाँ पर ये फंदे बांधे हैं तो हमारा ये साइड वाला फंदा मिला करके यहाँ पर ये चार फंदे बनते हैं। तो देखिए इस तरह से एक लूप बनाएंगे, फिर उसके बाद में हम यहाँ पर एक फंदे को सीधा बुनेंगे और इस फंदे को इसके ऊपर से उतार देंगे। फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। ये चार फंदे दिख रहे हैं ना, तो देखिए इस तरह से चार फंदे छोड़ करके सिलाई को डालेंगे। एक लूप बनाया, सीधा फंदा बुना और इसके इसके ऊपर से उतार दिया। फिर तीनों फंदों को सीधा बुन लिया, धागा आगे लेकर के आए, दो फंदे उल्टे बुने, धागा पीछे, ये चार फंदे हैं इन पर एक लूप बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे, इस फंदे को इसके ऊपर से उतार देंगे, फिर इन तीनों फंदों को सीधा बुन लेंगे। हमारे pattern की ग्यारहवीं सिलाई है सीधी तरफ से, धागा पीछे। अब देखिए यहाँ पर ये चार फंदे हैं, साइड वाला फंदा मिला करके, तो यहाँ पर देखिए चारों फंदों छोड़ करके एक लूप बनाएंगे, सीधा फंदा बुनेंगे और पहले वाले फंदे को इसके ऊपर से उतार देंगे जो लूप बनाया हुआ है। अब देखिए फ्रेंड्स हमारे pattern की यहाँ पर ये ग्यारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो जाती हैं। देखिए ग्यारह सिलाइयों को बनाने के बाद में कुछ इस तरह से आएगा। अब देखिए बारहवीं सिलाई पर जो फंदे जैसे हैं उनको हमें वैसा ही बुन लेना है, यानी कि जो उल्टे फंदे हैं उन पर हम उल्टा फंदा बुनेंगे, सीधे फंदे पर सीधा फंदा बुनेंगे, उल्टे फंदे पर उल्टा फंदा बुनेंगे, सीधे फंदे पर सीधा। तो इसी तरह से हमें बारहवीं सिलाई कंप्लीट कर लेनी है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ से यहाँ तक लेकर के जो बारह सिलाई हमारे pattern की बनी है, इन्हीं सिलाइयों को आपको रिपीट करते हुए जाना है। अब देखिए यहाँ पर शुरुआत तेरहवीं सिलाई पर किस तरह से करेंगे, जिस तरह से हमने यहाँ पर ये फर्स्ट रो बनाई है। एक रो मैं फर्स्ट रो बना करके दिखा देती हूँ। जिस तरह से हमने यहाँ पर ये फर्स्ट रो बनाई बिल्कुल उसी तरह से तेरहवीं सिलाई आगे की बनेगी। साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे, मैं एक ही सिलाई बना करके दिखा रही हूँ आपको। दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर चार फंदे सीधे बुनेंगे, फिर दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर चार फंदे सीधे बुनेंगे। तो देखिए जिस तरह से हमने यहाँ पर ये फर्स्ट रो बनाई है बिल्कुल उसी तरह से हमारी थर्टीन रो है वो बनेगी, तेरहवीं सिलाई उसी तरह से बनेगी। इन्हीं सिलाइयों को आपको रिपीट करते हुए जाना है तो आपका जो डिज़ाइन है ऐसे ही बनेगा जैसा मैंने आपको शुरुआत में ही दिखाया है। तो देखिए फ्रेंड्स, तेरह सिलाइयाँ हमने यहाँ पर एक सिलाई जो है एक्स्ट्रा बनाई है फर्स्ट रो की तरह। बारह सिलाइयों को आपको रिपीट करते हुए जाना है। आपका डिज़ाइन ऐसे ही बनेगा जैसा मैंने आपको शुरुआत में दिखाया। बहुत ही प्यारा सा दिखता है Gents sweater पर और वाइट कलर के स्वेटर में तो बहुत ही सुंदर दिखता है। तो फ्रेंड्स, मेरा अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि मेरी जो भी नई आने वाली वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।